Hello students, dear students, आज हम question number seven and eight start करेंगे Dear Students. तो Dear Students, डिटरमिनेंट के जो भी लेक्चर्स मैंने आपको प्रोवाइड किया है आप उसको वन बाय वन करके आप अच्छे से देखिए। अगर कहीं भी डाउट हो रहा है तो आप पूछिए ज़रूर, ठीक है। तो Dear Students, अगर आप हमारे चैनल्स पर नए हैं तो please like, subscribe and share ज़रूर करें। चलिए आज हम Question No. 7 और 8 स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। तो Dear Students, हम इसमें देखिए सबसे पहले हम लोग Question No. 8 देख लेते हैं, इसको कैसे करना है, ठीक है ना। या हम लोग सबसे पहले 7 ही देख लेते हैं। देखिए 7 हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें दो क्वेश्चन हैं डियर। एक क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा और आप ये क्वेश्चन लगाओगे, ठीक है ना। ये डिटर्मिनेंट्स है, सबसे पहले ये चीज़ें आप लिखोगे, ठीक है ना। तो इसमें करना क्या है, सबसे पहले इस डिटर्मिनेंट्स की वैल्यू आप फाइंड करो। आपके पास में Dear Students ये दोनों तरफ डिटर्मिनेंट्स, ऐसा नहीं कि ये एलिमेंट जो है इसके इक्वल कर लो एक्स की वैल्यू निकल जाए। ये आपके पास में मैट्रिसेस में होता था, मतलब आप व्यू में होता था। यहाँ पे ऐसे तो बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि सबसे पहले हम लोग इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालेंगे, इसकी भी निकालेंगे, इसके बाद जो आएगा हम एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। कैलकुलेशन है बस। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास में 2 आएगा, फिर माइनस आपके पास 4 का यानी 5 का 4 में मल्टीप्लिकेशन यानी 20 आएगा, ठीक है। सबसे पहले आप लोग मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट्स लिख लेना, उसके बाद करना, ठीक। यहाँ पे आपके पास में क्या आएगा, 2x का x में मल्टीप्लाई करो तो आपके पास में क्या आएगा सर, 2x square आ जाएगा। बात क्लियर। अब यहाँ पे इसका इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपके पास में क्या आएगा, माइनस का यानी 6 का 4 में आपके पास में 24 आ जाएगा। बात क्लियर है। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, ये माइनस का 24 इधर लाना है। सबसे पहले आपके पास में सब सबसे पहले यहाँ पे देखिए ये आपके पास में कितना है, ये माइनस का 24 है, इधर लाएंगे तो प्लस होगा, ये प्लस का 2 है, प्लस का 24, ये माइनस का 20 इक्वल टू आपके पास में 2x square, ठीक है। अब आप एक चीज बताइए, 24 में से अगर हम 20 माइनस करेंगे तो 4 मिलेगा, और 4 और ये क्या आपके पास में 2, यानी 2 प्लस 4 इक्वल टू आपके पास में 2x square, ठीक है। तो आपके पास में यहाँ पे कितना मिल जाएगा, 6, यहाँ पे 2x square होगा। अब ये आप ये 2 से ये कैंसिल कर सकते हो, तो x की वैल्यू यहाँ पे आपके पास में क्या निकल के आएगी, प्लस माइनस, क्योंकि इसकी दो वैल्यू आएंगे, ठीक है, अंडर रूट में 3, ठीक है।
तो आपने क्या किया, टू का वन में मल्टीप्लिकेशन किया तो आपके पास में टू मिला, फाइव का फोर में करेंगे तो माइनस का ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद हमारे पास में टू एक्स का एक्स में करेंगे, आपके पास में टू एक्स स्क्वायर, सिक्स का फोर में करेंगे माइनस का ट्वेंटी फोर, ये माइनस का ट्वेंटी फोर इधर लाओ तो पॉजिटिव ट्वेंटी फोर और ये फोर कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में माइनस ट्वेंटी करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, और इधर टू एक्स स्क्वायर चल ही रहा है, टू का डिवाइड कर लीजिए तो आपके पास में थ्री आएगा, तो एक्स की एक्स स्क्वायर हटाएंगे तो सबसे पहले प्लस माइनस लगेगा, ये अंडर रूट में थ्री आ जाएगा। बात क्लियर है? इसी प्रकार डियर स्टूडेंट्स ये भी क्वेश्चन आप लोग लगा सकते हो, लग जाएगा कि नहीं लग जाएगा? सिंपल है ना क्वेश्चन, डिटर्मिनेंट्स के जो क्वेश्चंस हैं फर्स्ट एक्सरसाइज के बहुत ही सिंपल है, ठीक है। अब इसमें इसका इसमें मल्टीप्लाई करो, इसका इसमें मल्टीप्लाई करो, हो जाएगा ना। अब देखो यहाँ सेम टू सेम ये भी क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ये तो मैं बता ही देता हूँ क्योंकि ऑप्शनल तो मैं, मैं सारे क्वेश्चन कराता हूँ, ठीक है। देखो कैसे आपके पास में ये x का x से मल्टीप्लिकेशन करो तो आपके पास में क्या आएगा डियर स्टूडेंट्स, एक्स स्क्वायर आएगा, ठीक है। क्योंकि ऑप्शनल वाले क्वेश्चन में क्या है ना, ऐसे लिखना नहीं पड़ता, आप जल्दी से सॉल्व करिए, आंसर लाइए, ठीक है। तो x का x में मल्टीप्लिकेशन एक्स स्क्वायर, 18 का 2 से मल्टीप्लिकेशन 36 इक्वल टू इसका इसमें करो 36, ठीक है, और ये कितना आएगा 36 माइनस का 36, ये कैंसिल हुआ तो आपके पास में इधर 0, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू आपके पास में ये 36 होगा। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, अभी जस्ट मैंने बताया प्लस माइनस अंडर रूट छत्तीस यानी 36, 36 का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो आपके पास में 6 आ जाएगा। तो यानी x square equal to thirty six, तो एक्स इक्वल टू कितना प्लस माइनस सिक्स आ जाएगा। तो आपके पास में राइट आंसर कौन सा होगा, बी होगा, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स हमने आपको Question No. 7 बताया, 8 बताया, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फर्स्ट एक्सरसाइज के 4.1 के, ठीक है, क्योंकि यहाँ से आपको ज़्यादा नहीं कम से कम 2 से या 3 मार्क्स आपके यहाँ से आ सकते हैं बोर्ड में, ठीक है ना। तो आप इसको अच्छे से प्रिपरेशन करिए 4.1। इसके बाद हम आपको क्या पढ़ाएंगे, प्रॉपर्टीज डिटरमिनेंट्स के, ठीक है। उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज के बारे में डिस्कस करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स अगर ये लेक्चर्स आपको पसंद आया हो तो please like subscribe and share ज़रूर करें। तो आज का लेक्चर्स हम यहीं पे फिनिश करेंगे। Thank you very much.